नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है स्टैंडर्ड bathroom dimensions. आज इस वीडियो में मैं आपको एक रिसेंटली रेनोवेटेड bathroom दिखाऊंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी बहुत सी कंफ्यूजन्स दूर होंगी, जैसे डब्ल्यूसी किस हाइट पर लगाना चाहिए, फ्लश प्लेट किस हाइट पर लगा होता है, स्पाउट Diverter और ओवरहेड शावर किस हाइट पर लगाना चाहिए, अंडर काउंटर wash basin और अबव काउंटर wash basin की हाइट कितनी होनी चाहिए। साथ ही मैं आपको देंगे bathroom Shower Enclosure से जुड़ी कुछ यूजफुल इंफॉर्मेशन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा यह वीडियो। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, हम bathroom में एंटर कर चुके हैं। सामने है wash basin. Wash basin हमने लिया है अबव काउंटर। लेफ्ट में हमारे है डब्ल्यूसी। यह एक वॉल हंग डब्ल्यूसी है। इसका जो फ्लश टैंक है वह दीवार के अंदर ही फिक्स कर दिया गया है। फ्लशिंग प्लेट विजिबल है। डब्ल्यूसी के बाद बराबर में है शावर एरिया, जिसे ग्लास पार्टीशन से कवर कर दिया गया है। चलिए अब देखते हैं हमने डब्ल्यूसी को किस हाइट पर फिक्स किया है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, bathroom फ्लोर से डब्ल्यूसी की हाइट है 16 इंच। यह एक कंफर्टेबल सिटिंग हाइट है। डब्ल्यूसी के यूज़ के बाद ढकने के लिए इसके ऊपर प्लास्टिक कवर दिया गया है जो 1 इंच मोटा है, इसलिए आपको टॉप सरफेस 17 इंच का दिख रहा होगा। अब देखते हैं फ्लशिंग प्लेट किस हाइट पर लगा हुआ है। bathroom फ्लोर से फ्लश प्लेट का बॉटम है 35.5 इंच। फ्लश प्लेट की हाइट कंसील्ड टैंक के मॉडल पर भी निर्भर करती है। हमने गैबरिट कंपनी का फ्लश टैंक यूज़ किया है। रिकमेंड यही है कि फ्लश प्लेट की सही हाइट जानने के लिए कंसील्ड टैंक के साथ आए यूज़र मैनुअल को ध्यान से पढ़ें। नेक्स्ट देखते हैं हेल्थ फॉसेट के लिए एंगल वॉल किस हाइट पर लगाया गया है। bathroom में एंगल वॉल की हाइट है 14 इंच सेंटर। इस एंगल वॉल के साथ अटैच किया है हेल्थ फॉसेट, जिसका ब्रैकेट हमने bathroom फ्लोर से 29 इंच पर फिक्स किया है। सामने से देखते हुए ये कुछ इस प्रकार दिखता है। डब्ल्यूसी से राइट वॉल पर लगाया है हमने पेपर होल्डर। पेपर होल्डर की फ्लोर से हाइट है 20 इंच। टॉयलेट पेपर होल्डर आप हमेशा डब्ल्यूसी के पास ही लगाएं ताकि आप सीट पर बैठे-बैठे भी टॉयलेट पेपर तक आसानी से पहुंच पाएं। साथ ही हमने कुछ दूरी पर लगाया हुआ है एक बड़ा टॉवल रोड, जिसको हमने 38 इंच हाइट पर फिक्स किया हुआ है। चलिए अब चलते हैं शावर एरिया में और देखते हैं स्पाउट, Diverter, ओवरहेड शावर आदि का अरेंजमेंट किस प्रकार से किया गया है। सबसे पहले है स्पाउट। bathroom से स्पाउट का सेंटर हमने रखा है 30 इंच। आप अगर चाहते हैं बकेट भरते समय आपको पानी की आवाज़ कम आए तो आप स्पाउट की हाइट 24 इंच भी रख सकते हैं। नेक्स्ट है Diverter. Diverter की हाइट हमने रखी है 42 इंच सेंटर। 42 इंच Diverter का सेंटर है। Diverter के दोनों तरफ लेफ्ट में हमने लगाया है सोप होल्डर और राइट में लगाया है हैंड शावर। सोप होल्डर की हाइट हमने रखी है 52 इंच सेंटर और हैंड शावर की हाइट भी रखी है 52 इंच।
दूर से देखने पर इनका अरेंजमेंट कुछ इस प्रकार दिखता है। ओवरहेड शॉवर हमने दिया है सात फुट तीन इंच की हाइट पर, जो मैं आपको चलाकर तो नहीं अभी दिखा सकता। चलिए अब शावर एरिया से बाहर निकलते हैं और आपको कुछ यूज़फुल जानकारी देते हैं इस Shower Enclosure के बारे में। यह Shower Enclosure 12 M M thick toughened glass से बना है। इसकी डोर ओपनिंग है 27 इंच वाइड। कम से कम डोर ओपनिंग हम 24 इंच तक रख सकते हैं। इस Shower Enclosure की खास बात यह है कि इसका डोर डायगोनल में लगा हुआ है। अगर आप भी इस तरह का bathroom प्लान कर रहे हैं तो ध्यान रखें, इस तरह के डोर में लगने वाले हिंजेस 135 डिग्री तक ओपनिंग खोल सकते हैं, जैसे कि आप इस रेफरेंस इमेज में देख रहे हैं। दूसरी टिप यह है कि ज़्यादातर ग्लास कंपनीज सिर्फ सात फुट हाइट तक ही Shower Enclosure बनाती है, इसलिए आप भी एनक्लोजर इसलिए आप भी एनक्लोजर की मैक्सिमम हाइट सात फुट पकड़कर चलें। चलिए अब बेसिन काउंटर टॉप की हाइट और विड्थ देखते हैं। बेसिन काउंटर टॉप की हाइट हमने रखी है 28 इंच, जिसके ऊपर हमने रखा है साढ़े पाँच इंच ऊंचा wash basin. Bathroom फ्लोर से बेसिन का टॉप हो रहा है साढ़े तैंतीस इंच। बेसिन काउंटर की विड्थ हमने रखी है 21 इंच। आप bathroom में जगह के हिसाब से बेसिन की विड्थ 16 इंच, 18 इंच, 21 इंच या 24 इंच भी रख सकते हैं। हमने इस bathroom में काउंटर टॉप की विड्थ 21 इंच रखी, पर इसी प्रोजेक्ट के दूसरे bathroom में 16 इंच ही विड्थ रखी है, क्योंकि उस जगह bathroom छोटा है। सिमिलरली इस जगह छोटे बेसिन को लगाया गया है। बेसिन के साथ में लगाया है टावल रिंग, जिसकी हाइट है इकतालीस इंच सेंटर। पास ही लगे टावल ब्रश होल्डर की हाइट है 10 इंच काउंटर टॉप से। इस bathroom में हमने फॉलिंग मटेरियल को यूज़ किया है। टाइल यूज़ की है हमने फुल बॉडी विट्रीफाइड टाइल 10 एम एम थिकनेस की। प्लम्बिंग पाइप्स यूज़ किया है हमने C P V C Astral company का। फिटिंग और एसेसरीज लगाई है जैगुआर की। टाइल ग्राउट यूज़ किया है लेटिक्रेट Epoxy Grout का। फ्लश टैंक लगाया है गैबरिट कंपनी का। Shower Enclosure 12 एम एम टफ ग्लास का है with ozone fitting. Wash basin cabinet plywood का है, इस पर ड्यूको पेंट किया गया है। कैबिनेट के ऊपर कलिंगा कंपनी का क्वार्ट्ज स्टोन लगाया गया है। लुकिंग मिरर सेंट गोबिन का है। अगर आप इस bathroom की कंप्लीट कॉस्टिंग जानना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। होप यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो इस तरह की वीडियो आगे देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Civil Dimensions.